नमस्कार दोस्तों, बंगाल में तीसरी बार Mamata Banerjee के मुख्यमंत्री बनने के बाद से भारतीय जनता पार्टी की लगातार मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। अब Mamata Banerjee एक्शन में आ गई हैं। बंगाल भारतीय जनता पार्टी अध्यक्ष और mithunchakraborty के खिलाफ इस बड़े मामले में एफआईआर दर्ज कराई गई है। वहीं पतंजलि बाबा रामदेव की भी मुश्किलें बढ़ गई है। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने रामदेव के खिलाफ केस दर्ज कराया है। क्यों केस दर्ज कराया गया है आपको आगे डिटेल से बताएंगे। साथ ही आपको बता दें, बिहार में भी भाजपा नेता सहित पांच लोगों को गिरफ्तार किया गया है। क्या है पूरा मामला आपको आगे बताएंगे, लेकिन इससे पहले इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमारे मेहनत का असली फल है। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर लें। जी आपको बता दें, बंगाल विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद जिस तरह से बंगाल में हिंसा हुई थी, उसमें कई लोगों के मारे जाने की खबर सामने आई थी। यहाँ तक ही नहीं, टीएमसी ने भाजपा नेताओं पर ही हिंसा भड़काने का आरोप लगाया था। अब हिंसा भड़काने के आरोप में भारतीय जनता पार्टी के नेता mithunchakraborty और बंगाल अध्यक्ष दिलीप घोष के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई गई है। कोलकाता पुलिस ने टीएमसी कार्यकर्ता की शिकायत पर भारतीय जनता पार्टी नेता mithunchakraborty और बंगाल BJP के अध्यक्ष दिलीप घोष के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है। दो दिन पहले टीएमसी कार्यकर्ता मृत्युंजय पाल ने अपनी शिकायत में mithunchakraborty और दिलीप घोष को बंगाल में हिंसा और शांति भंग करने के लिए उकसाने का आरोप लगाया था। मृत्युंजय की शिकायत पर ही कोलकाता पुलिस ने दोनों नेताओं के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। हालांकि हिंसा के दौरान भारतीय जनता पार्टी लगातार दावा कर रही थी कि टीएमसी की जीत के बाद भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं को निशाना बनाया जा रहा है। नतीजे घोषित होने के बाद बंगाल के अलग-अलग इलाकों में हिंसा हुई, जिसमें कई लोगों की जानें गई। वहीं टीएमसी ने पुलिस में दी गई शिकायत में कहा कि भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं ने टीएमसी कार्यकर्ताओं को घरों को जला दिया और तहस नहस कर दिया। टीएमसी कार्यकर्ता सड़कों पर बेघर और असहाय घूम रहे हैं। पाल ने कहा कि बंगाल ने हिंसा के जिस दौर को देखा, उसके लिए सीधे तौर पर इन दोनों नेताओं के बयान जिम्मेदार हैं। ये लोग अपनी जिम्मेदारी से नहीं बच सकते हैं। हालांकि खबर के मुताबिक पुलिस ने दोनों नेताओं के खिलाफ यानी mithunchakraborty और बंगाल अध्यक्ष दिलीप घोष के खिलाफ केस दर्ज किया है। वहीं कोरोना मरीजों और डॉक्टरों का मजाक उड़ाना रामदेव को भारी पड़ गया है। जी हां, आईएमए उपाध्यक्ष ने रामदेव के खिलाफ केस दर्ज करवाया है। कोरोना मरीजों और डॉक्टरों का मजाक उड़ाने वाली बाबा रामदेव की टिप्पणियों पर कड़ी आपत्ति जताते हुए इंडियन मेडिकल एसोसिएशन यानी आईएमए के उपाध्यक्ष डॉक्टर नवजोत सिंह दहिया ने शनिवार को जालंधर पुलिस में केस दर्ज कराया और उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की है। जी आपको बता दें, हाल ही में सोशल मीडिया पर एक वीडियो बहुत ही वायरल हुआ था, जिसमें रामदेव कह रहे थे कि चारों तरफ ऑक्सीजन ही ऑक्सीजन का भंडार है, लेकिन मरीजों को सांस लेना नहीं आता है और वे नकारात्मकता फैला रहे कि ऑक्सीजन और सिलेंडर की कमी है। रामदेव ने कहा कि कहाँ ऑक्सीजन और सिलेंडर की कमी है, ये दोनों नाक के छेद ही ऑक्सीजन सिलेंडर है। अब इसको लेकर डॉक्टर नवजोत सिंह दहिया ने केस दायर किया और कहा कि इस तरह की टिप्पणियां डॉक्टरों के लिए अपमानजनक और मानहानिकारक है। मांग की गई है कि कोविड 19 को लेकर प्रोपेगेंडा फैलाने के लिए रामदेव के खिलाफ आपराधिक मुकदमा दर्ज किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि इस तरह की अपमानजनक और मानहानिकारक टिप्पणियां करना कोविड 19 मरीजों के इलाज के लिए जारी किए गए निर्देशों का उल्लंघन है। वहीं आपको बता दें, बिहार में भी भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्यक मोर्चा के प्रदेश मंत्री सहित पांच नेताओं को गिरफ्तार किया गया है। शराबबंदी के बीच इन नेताओं के घर पुलिस ने जब छापा मारा तो ढेर सारी दारू की बोतलें मिली। जी हां, बिहार में शराबबंदी लागू है, लेकिन इसके बावजूद शराब का व्यापार खूब फल फूल रहा है। शराब माफिया अपने कारनामों से बाज नहीं आ रहे हैं। अब शराब माफिया के साथ ही सरकार से संबंधित लोग भी शराब का धंधा जोरों शोरों से कर रहे हैं। बिहार के मधुबनी में भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्यक मोर्चा के प्रदेश मंत्री के घर से पुलिस ने शराब बरामद किया है। पुलिस ने शराब रखने के आरोप में भाजपा नेता सहित पांच लोगों को अरेस्ट किया है। प्राप्त जानकारी के मुताबिक मधुबनी पुलिस को खुफिया सूचना मिली कि एक व्यक्ति स्टेशन रोड के एक मकान में बाइक से शराब की डिलीवरी करने आ रहा है, जिसके बाद पुलिस स्टेशन रोड में उस मकान के पास पहुंच गई। पुलिस के देखते ही बाइक सवार शख्स भागने लगा। हालांकि पुलिस के जवानों ने उस शख्स को दबोच लिया। पुलिस शराब तस्करी में शामिल शख्स की पहचान भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा के प्रदेश मंत्री शकील अहमद के बेटे आसिफ इकबाल के रूप में की है। पुलिस द्वारा पकड़े जाने पर उसने कबूल किया है कि वो और उसके पिता भाजपा नेता शकील अहमद कई जगहों पर शराब की होम डिलीवरी करते हैं। पुलिस ने इनके बाद भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्यक मोर्चा के पदाधिकारी के घर भी छापेमारी की। छापेमारी के दौरान पुलिस ने 50 लीटर से ज्यादा नेपाली शराब बरामद की। छापेमारी के बाद पुलिस ने भाजपा नेता उसके बेटे सहित पांच लोगों को तुरंत ही गिरफ्तार कर लिया और उन पर गंभीर धाराओं में मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है। वहीं आपको बता दें, दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश सहित 26 राज्यों में लॉकडाउन लगाई गई है, जहां देश में लगातार कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं। इस बढ़ते मामले को देखते हुए राज्य सरकारें खुद से लॉकडाउन जैसी स्थिति लगा रही हैं। अब 26 राज्यों में लॉकडाउन लगाया गया है। दिल्ली में 19 अप्रैल से लागू लॉकडाउन 17 मई तक बढ़ाया गया है। वहीं उत्तर प्रदेश में कोरोना कर्फ्यू की अवधि 17 मई तक के लिए बढ़ाई गई है। हरियाणा में सात दिवसीय लॉकडाउन 17 मई तक बढ़ाया गया है। बिहार में 4 से 15 मई तक के लिए लॉकडाउन लागू किया गया है। ओडिशा में 5 से 19 तक के लिए 14 दिनों का लॉकडाउन लगाया गया है। राजस्थान में 10 से 24 मई तक लॉकडाउन लागू किया गया है। वहीं झारखंड में लॉकडाउन जैसी पाबंदियों को 13 मई तक बढ़ाई गई है। छत्तीसगढ़ में 15 मई तक लॉकडाउन लगाया गया है। वहीं पंजाब में 15 मई तक साप्ताहिक लॉकडाउन और रात्रि कर्फ्यू के अलावा कई पाबंदियां लगाई गई हैं। वहीं चंडीगढ़ में सप्ताहांत लॉकडाउन लगाया गया है। मध्य प्रदेश में भी 15 मई तक जनता कर्फ्यू लागू रहेगा। गुजरात में रात 8 से सुबह 8 बजे तक कर्फ्यू और 36 शहरों में 12 मई तक पाबंदियां लगाई गई हैं। महाराष्ट्र में पाबंदियों को 15 मई तक बढ़ाया गया है। वहीं पश्चिम बंगाल में पिछले हफ्ते से ही सख्त पाबंदियां लागू की गई है। असम में रात के कर्फ्यू रात 8 बजे की बजाय शाम 6 बजे से लागू कर दिया गया है। नागालैंड में 30 अप्रैल से 14 मई तक सख्त नियमों के साथ आंशिक लॉकडाउन लगाया गया है। मिजोरम में 10 मई तड़के 4 बजे से 17 मई तक यानी सुबह तक पूर्ण लॉकडाउन लगाया गया है। अरुणाचल प्रदेश में शनिवार यानी 8 मई से शाम साढ़े छह बजे से सुबह 5 बजे तक रात्रि कर्फ्यू लगाया गया है। मणिपुर में 7 जिलों में 8 से 17 मई के बीच रात्रि कर्फ्यू लगाया गया है। सिक्किम में 16 मई तक लॉकडाउन जैसी पाबंदियां लगाई गई हैं। जम्मू कश्मीर में 10 मई तक लॉकडाउन जैसी पाबंदियां जारी की गई हैं। वहीं उत्तराखंड में 11 मई से 18 मई तक कड़ा कोविड कर्फ्यू लागू किया गया है। हिमाचल प्रदेश में 7 मई से 16 मई तक कोरोना कर्फ्यू लागू रहेगा। केरल में 8 मई से 16 मई तक लॉकडाउन लागू रहेगा। वहीं तमिलनाडु में 10 मई से 24 मई तक लॉकडाउन लगाया गया है। वहीं पुडुचेरी में 10 मई से 24 मई तक लॉकडाउन का फैसला किया गया है। हालांकि इसमें दिनचर्या में उपयोग होने वाले वस्तुओं की दुकानें खुले रहने का आदेश दिया गया है, जिसमें दूध, मेडिकल स्टोर, राशन की दुकानें और कहीं-कहीं सब्जी की दुकानें भी खुले रहने के परमिशन दिए गए हैं।